हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy talent hub YouTube channel में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज से एक और नई टी टेन सीरीज स्टार्ट हो रही है fan code ECS T ten Rome की, जिसे हम डीपली कवर करेंगे, पूरी सीरीज को कवर करने वाले हैं। तो अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर प्रेस करना मत भूलिएगा। आज का मैच है रॉर और आरसी के बीच में खेला जाएगा। हर एक प्लेयर के बारे में बात करेंगे, प्लेइंग इलेवन आपको बता दूंगा, इसके अलावा प्लेयर के परफॉर्मेंस के बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर कोई प्लेइंग इलेवन में बदलाव होता है तो उसकी अपडेट मैं आपको Telegram पर दे दूंगा, और फिर Final team में क्या चेंजेस करने हैं ये भी आपको Telegram पर ही पता चलेगा। तो अगर Telegram पर हो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो ज्वाइन कर लो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जिस पर क्लिक करके आप हमें ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप चाहें तो सीधे सर्च भी कर सकते हैं। सर्च करना दोस्तों और भी ज़्यादा आसान है। Telegram को ओपन कर लेना, ये जो आपको सर्च बार दिख रहा है इस पर क्लिक करके आपको यहाँ बस कैपिटल में सर्च करना होगा F T H eight double seven. जैसे ही आप लिखेंगे आपको हमारा चैनल दिख जाएगा। हालांकि कुछ फेक चैनल भी दिखेंगे, इनसे बचिएगा। और ये फेक कैसे पता, फेक है कैसे पता चलेगा आपको, बस ये दिखेगा दोस्तों जो मैंने लिखा है F T H eight double seven, इसके आगे भी कुछ नहीं है ना पीछे कुछ है। इन्होंने जैसे आगे रियल लिखा हुआ है, इन्होंने यहाँ पे कुछ और लिखा हुआ है, यहाँ पे इन्होंने फैंटेसी टैलेंट लिखा है। दोस्तों ये सारे फेक है, ध्यान रखिएगा। अब इस मैच के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। ये जो मैच है खेला जाएगा रोमा क्रिकेट ग्राउंड जो कि रोम में है, और इस मैदान पे दोस्तों टोटल 21 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिनमें से 12 बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। मतलब दोस्तों ये वो ग्राउंड है या फिर आप कहें ये वो टूर्नामेंट है जहां पर चेस करने वाली टीम ज़्यादा डोमिनेट करती है। तो अगर आप टीम का सिलेक्शन कर रहे हैं जीएल के अंदर तो कोशिश करिएगा जो टीम सेकंड बैटिंग कर रही है उस पर ज़्यादा फोकस करें। नॉर्मली टी टेन मैचेस के अंदर हमें क्या देखना होता है कि कौन सी टीम ज़्यादा मजबूत है और कौन से प्लेयर हैं जिन्हें पूरे मौके मिल रहे हैं और कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो गेंदबाजी के साथ में बल्लेबाजी भी अच्छी कर रहे हैं। तो वो सब बातें हम यहाँ पर देख लेंगे। हालांकि इस मैदान पर जो मैचेस खेले गए उनमें आप यहाँ पे देखेंगे पिछले जो तीन मैच के बारे में हम बात कर रहे हैं, पहले बैटिंग करने वाली टीम ने एक सौ उनतीस किया, यहाँ पे एक सौ सोलह हुआ, यहाँ पे संतानवे का स्कोर हुआ। सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने इकहत्तर, एक सौ सत्रह और एक सौ एक रनों का स्कोर किया। पहली पारी में आप देखेंगे छह, बारह और अट्ठारह विकेट हमने देखे पिछले तीनों मैचेस में मिला के। और सेकंड इनिंग में आप देखेंगे नौ, तीन, बारह और यहाँ पे दो, आपको लगभग चौदह के आसपास विकेट देखने मिलेंगे। मतलब सेकंड इनिंग में थोड़े से कम विकेट हमने यहाँ पर देखे हुए लास्ट के तीन मैचेस में। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ से दोनों टीमों के बारे में। पहली जो टीम है वो है रॉयल रोमा। दोस्तों प्लेइंग इलेवन में कोई भी बदलाव होगा तो वो आपको Telegram पर दे दूंगा, तो अभी जो मैं आपको रिकॉर्ड्स दिखा रहा हूं वो देख लीजिएगा। पहला नाम है दोस्तों एम नियाजी का। एम नियाजी आपको मिलेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, ध्यान रखिएगा ये विकेट कीपिंग भी करते हैं। इन्होंने पिछले साल स्टार्टिंग में तो विकेट कीपिंग की थी, फिर इसके बाद में इन्होंने गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों स्टार्ट कर दी। अब मैं आपको बता दूं कि इन्होंने चौबीस मैच खेले जिनमें से दो सौ छिहत्तर रन किए, तेरह के एवरेज के साथ में पैंतालीस इनका हाईएस्ट स्कोर है। और इन्होंने बीस मैच में गेंदबाजी बीस मैच में गेंदबाजी की है जिसमें टोटल इन्होंने इकतीस ओवर की गेंदबाजी की है, मतलब मात्र नौ ओवर की कम गेंदबाजी की है, क्योंकि हर एक मैच में दो ओवर रहते हैं, इन्होंने 20 में इकतीस कर दिए, मतलब मात्र 9 ओवर नहीं डाले। ये टीम के रेगुलर गेंदबाज है, इस बात का ध्यान रखना। चौदह विकेट निकाल चुके हैं और दो विकेट इनका हाईएस्ट है। ओपन करने आते हैं और तो दोस्तों आपके लिए ये प्लस पॉइंट रहने वाला है। हो सकता है कि ये कुछ देर कीपिंग करें, फिर इसके बाद गेंदबाजी करने आ जाएं, तो ग्लव से भी उस टाइम जो स्कोर मिल सकता है वो भी इनके खाते में ऐड होगा, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। फिर इसके बाद में अगला नाम है ए मोहम्मद का, जो कि right hand batting plus right arm off break गेंदबाजी करते हैं। बारह, अड़तीस और दो रनों का इनका रिसेंट फॉर्म था, मतलब पिछले साल की हम बात कर रहे हैं, और इनका पच्चीस का एवरेज है, जिसमें दो बार इन्होंने पचास से ऊपर का स्कोर किया है। दोस्तों पच्चीस का एवरेज, दो बार पचास से ऊपर का स्कोर, मतलब कुल मिला के बैटिंग ठीक ठाक कर लेते हैं। आप इन्हें टीम में पिक कर सकते हो। अगर आपके पास दूसरा कोई बेहतर ऑप्शन नहीं है तो आप बिल्कुल ए मोहम्मद को अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। इसके बाद में एन मोहम्मद है दोस्तों, ये विकेट कीपिंग कर लेते हैं और ये आपको ऑलराउंडर सेक्शन में भी मिल सकते हैं, ध्यान रखिएगा। सोलह मैचेस में इन्होंने एक सौ नौ रनों का स्कोर किया है, दस का एवरेज है, इकतालीस इनका हाईएस्ट स्कोर है, इकतालीस इनका हाईएस्ट स्कोर है। हालांकि बैटिंग अभी तक उतनी अच्छी रही नहीं है, तो इन्हें छोड़ के भी चलने में कोई दिक्कत होगी नहीं। हालांकि अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं तो एक बार इनके बारे में हम सोचेंगे, अगर टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करती है तो। नंबर चार पे दोस्तों वी रेड्डी हैं। हालांकि दोस्तों अभी आपको ये Dream11 पे नहीं दिख रहे हैं, अगर खेलते हैं तो ऐड किया जा सकता है इन्हें। और आप देखेंगे इनका परफॉर्मेंस दोस्तों बहुत ज़बरदस्त रहा है। पिछले साल इन्होंने लास्ट के तीन मैचेस में पांच विकेट निकाले थे, लगभग सत्तर से लेकर अस्सी के आसपास का स्कोर किया था। और ओवरऑल देखा जाए तो इनके खाते में पंद्रह विकेट हैं और सत्रह का एवरेज है। अगर ये ऐड होते हैं तो हम आपको बता देंगे Telegram पे, अगर नहीं होते हैं तो इनके अलावा जो दूसरे प्लेयर हैं हम उनके साथ में टीम तैयार करेंगे। इसके बाद दोस्तों अगला नाम है बी फनिंद्रा का। बहुत कम लोग इन पे, इस बंदे पे फोकस कर रहे हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ये अपने दो ओवर कंप्लीट करता है, तेरह पारियों में इक्कीस ओवर डाले हैं, तेरह पारियों में इक्कीस ओवर, लगभग सिर्फ चार या पांच ओवर की कमी है। और अट्ठारह मैचेस में एक सौ अस्सी रन है, जिसमें सोलह का एवरेज है। हालांकि लगातार विकेट नहीं निकाले, तेरह मैचेस में मात्र सात विकेट है और दो विकेट इनका हाईएस्ट है। तो दोस्तों देखा जाए तो जीएल में आप इन्हें अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं और बैटिंग में ठीक ठाक है, मतलब एवरेज बैटिंग कर लेते हैं। फिर दोस्तों यू शहजाद हैं, ये बैटिंग बॉलिंग आपको दोनों करके देंगे। इन्होंने अट्ठारह पारियों में सत्ताईस ओवर डाली, मतलब ये पूरे ओवर नहीं डालते हैं, बहुत सारे मैचेस में आपको एक आध एक ओवर ही इनका देखने मिलेगा। और नौ विकेट अभी तक निकाल चुके हैं और तीन विकेट इनका हाईएस्ट है। बैटिंग करते हुए चौदह का एवरेज है दोस्तों, उतने बेहतर विकेट टेकर बॉलर नहीं है, ध्यान रखिएगा। हालांकि टीम में इसलिए रखा जा सकता है क्योंकि अभी हमारे पास सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड है नहीं, और जो प्लेयर्स हमें पता है कि ये कुछ अच्छा कर सकते हैं उन पर ही हम फोकस करने वाले हैं। इसके बाद अनिल कुमार है, रेगुलर गेंदबाजी करते हैं, तेईस पारियों में तैंतीस ओवर की गेंदबाजी ये कर चुके हैं और जिसमें अट्ठारह विकेट इनके खाते में शामिल है। दोस्तों बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, मात्र पांच विकेट का अंतर है, मतलब ये रेगुलर विकेट निकाल सकते हैं। बड़ी बात है कि हर दस बॉल के बाद में इनके खाते में विकेट आ जाता है, मतलब एक मैच में एक विकेट तो आप कंफर्म मान के चलिएगा इनका। और बैटिंग में ये तिहत्तर रन कर चुके हैं। इसके बाद शाहिद गुलजार हैं, दो ओवर की गेंदबाजी की है, विकेट नहीं मिला। फिर इसके बाद धर्मवीर कुमार सत्रह ओवर डाले हैं, पांच विकेट निकाले हैं, हर हर बीस बॉल के बाद में विकेट निकालते हैं, मतलब इन्हें चाहिए दो मैच में एक विकेट। इसके बाद सोहेल महमूद हैं, तेरह रनों की पारी खेली थी और दोस्तों थर्ड नंबर पर बैटिंग करने आए थे एक मैच में, मतलब एक मैच में तीसरे नंबर पर बैटिंग करने आ गए थे और एक आधे एक मैच में इन्होंने ओपन भी किया था। तो दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, सोलह का एवरेज है इनका। और इसके बाद मोहम्मद मुनीर की भी दोस्तों सेम कंडीशन है, एक मैच में ये ओपन करने आए थे, फिर लास्ट जो लास्ट में पिछले साल इन्हें बैटिंग नहीं कराई गई थी, इन्हें बहुत नीचे बैटिंग के लिए भेजा गया था और ये दोनों बहुत ज़्यादा एजेड प्लेयर हैं। लास्ट में जो मैंने आपको दो नाम बताए इनका, ये दोस्तों दोनों बहुत ज़्यादा एजेड प्लेयर हैं, ध्यान रखिएगा। इसके बाद जो बेंच पर प्लेयर हैं, जो कुछ अच्छे प्लेयर हैं, हो सकता है कि ये खेलें। दोस्तों अभी जो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन दिखाया, जो पिछले साल के फाइनल मैच का प्लेइंग इलेवन था, अब जो हो सकता है कि ये ऐड हो इस साल, उसमें मुख्तियार सिंह है दोस्तों, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर लेते हैं। देखिए पंद्रह का एवरेज है, एक पचास है और चौदह पारियों में बारह विकेट है, मतलब हर ग्यारह बॉल के बाद में एक विकेट निकाल कर दे जाते हैं। तो ये प्लेयर आपके लिए कंफर्म है। इसके बाद मोहम्मद मुनीर के बाद अगला नाम है हसन मुबाशिर का। इन्होंने एक मैच खेला था और एक विकेट, मतलब विकेट नहीं मिला था, लेकिन आठ पारियों में छह विकेट इनके खाते में शामिल हैं। ये भी लगभग हर बारह बॉल के बाद में विकेट निकाल देते हैं। इक्कीस का इनका एवरेज है और एक बार ये भी पचास से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। फिर एक और नाम है गगनदीप सिंह का, जिनका सत्रह का एवरेज है और सत्ताईस पारियों में तेईस विकेट इनके खाते में शामिल है। ये हर तेरह बॉल के बाद में विकेट निकाल कर दे जाते हैं। और जितेंद्र प्रकाश सात पारियों में मात्र तीन विकेट हैं। इन्हें दोस्तों लगभग चाहिए दो मैच या फिर चार ओवर आप कह सकते हो। और राजविंदर सिंह पंद्रह पारियों में दस विकेट हैं, इन्हें हर तेरह बॉल के बाद में विकेट मिल जाता है। इसके बाद अब बात करते हैं हम दोस्तों रोमा की, जो दूसरी टीम है आरसी के बारे में। तो ये दोस्तों ये जो टीम है बिल्कुल नई टीम है, बिल्कुल न्यू फ्रेश टीम है। यहाँ पे जो टीम बनाई गई इधर उधर से बटोर के अभी बनाई है। तो रिकॉर्ड्स जो हैं दोस्तों, हालांकि बहुत सारे प्लेयर के अवेलेबल हैं, लेकिन जो अलग से अभी जो नए प्लेयर ऐड हुए हैं उनको छोड़ के बाकी सभी प्लेयर के रिकॉर्ड अवेलेबल हैं। सुमेर अली दोस्तों बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर लेते हैं, ओपन करने आते हैं, सोलह का एवरेज है और चार पारियों में इन्होंने छः ओवर की गेंदबाजी की है, लेकिन इन्हें विकेट नहीं मिल पाया। इसके बाद केविन केकुलावा है दोस्तों, ये बैटिंग नहीं कर पाते उतनी बेहतर, लेकिन गेंदबाजी रेगुलर करते हैं। तीन पारियों में इन्होंने टोटल चार ओवर डाले हैं और एक विकेट इन्हें अभी तक मिल पाया है। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों यहाँ से एलसेंड्रो सेबिली का, चार मैचेस खेले हैं, एक मैच में इन्होंने आठ रन का स्कोर किया है। दोस्तों मैंने क्या बताया आपको, ये बटोरा टीम है पूरी अभी के लिए देखा जाए तो अभी जो ये इस मैच में परफॉर्मेंस करेंगे इस बेसिस पे आप अगले मैच में टीम तैयार कर पाओगे। अगला नाम है डैन किर्बी का, इन्होंने चार मैचेस में अट्ठाईस रनों का स्कोर किया है अभी तक।
और इनका जो बैटिंग डाउन रहता है वो चौथे नंबर से लेकर सातवें नंबर तक होता है। इसके बाद लियोनार्डो जय राजा हैं जो कि टीम के विकेट कीपर हैं, हालांकि एक मैच में गेंदबाजी की है और तीन मैचेस में 25 रन और 12 के एवरेज को इन्होंने मेंटेन किया है। इसके बाद अली गुलाम है। अली गुलाम दोस्तों इनका सिलेक्शन और परसेंटेज हालांकि बहुत ज़्यादा है, लेकिन इनका रिकॉर्ड जो है वो अवेलेबल नहीं है। इनका रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है क्योंकि ये अभी तक एक भी टी टेन मैच नहीं खेले हैं। इसके बाद अहमेर गुलाम है, चार पाँच दस और नौ ये इनका रिसेंट फॉर्म रहा, चौदह का इनका बैटिंग से एवरेज है। फिर दोस्तों जयराज एजाज हैं, इन्होंने दो मैचेस में गेंदबाजी की है, दो विकेट निकाले हुए हैं और लगभग हर पांच बॉल के बाद में इन्हें विकेट मिला है अभी तक। और फिर दोस्तों यहाँ से मिचेल मोरेटेनी, इन्होंने अभी तक चार मैच खेले हैं, लगभग हर एक मैच में दो ओवर कंप्लीट किए, दो विकेट निकाले हैं और इनका स्ट्राइक रेट जो है वो लगभग 21 का है। साफी बाबर हैं, एक मैच खेल के एक ओवर की गेंदबाजी और एक विकेट उन्होंने निकाला है। और लास्ट में अल्फोंसो जयराजा जिन्होंने तीन मैच खेले हैं, पांच ओवर की गेंदबाजी की है और दो विकेट अपनी टीम को निकाल कर दिए हैं। बेंच पर हैं कुछ प्लेयर जिसमें दोस्तों ये जो प्लेयर हालांकि मैं इनका रिकॉर्ड मैं आपको ऑलरेडी ऊपर दिखा चुका हूं। अब हम बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टनसी की। सो गगनदीप सिंह रिकॉर्ड अच्छा है, पिक किया जा सकता है। इसके बाद जो ए गुलाम है दोस्तों, इनको हमने इसलिए आपको दे रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोग इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है, इनका सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है, लेकिन जिनके रिकॉर्ड अच्छे हैं वो ये तीन प्लेयर हैं, गगनदीप सिंह, एम नियाजी और बी फनेंद्रा। ये तीनों का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, आप इन पे फोकस कर सकते हो स्मॉल लीग और जीएल दोनों के अंदर। अब दोस्तों हम अगर टीम कॉम्बिनेशन की बात करें, पहले तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक MyFab11 application sign up की नहीं किया है ना, अगर अपने विनिंग के रेशियो को बढ़ाना चाहते हो ना तो अभी MyFab11 application download कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। और आप दोस्तों अगर मेरी लिंक से जाते हो तो जो भी आप पहला डिपॉजिट करोगे उसका आपको 100% बोनस मिल जाने वाला है। अगर आपने सौ रुपये डाले तो सौ रुपये बोनस मिल जाएगा, अगर आप दस हज़ार रुपये डालोगे तो आपको दस हज़ार बोनस मिल जाएगा। तो बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं है, जितना ज़्यादा बोनस हो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। ये ऐसी एप्लीकेशन है, ऐसा नहीं कि सिर्फ बोनस दे रहा है, इस्तेमाल भी करने को मौका मिलेगा। दिखा देता हूँ अगर आपको ऐसा लगता है तो कॉन्टेस्ट में जाइएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो दस परसेंट दस परसेंट बोनस का इस्तेमाल आप कर सकते हो। और भी कई दोस्तों यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ सभी में दस परसेंट बोनस का इस्तेमाल आप कर सकते हो। तो कुल मिला के ऐसी एप्लीकेशन जहाँ पे सिर्फ बोनस दिखाने के लिए नहीं, इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिएगा कैप्टन गगनदीप सिंह है, वाइस कैप्टन एम नियाजी जिनके रिकॉर्ड्स हमें पता है। इसके अलावा बी फनिंद्रा, सुमेरा अली, एम, एम सिंह को टीम में शामिल किया है, ए हमजा, जेड एजाज और ए कैकुलावा हमारी टीम में है। इसके अलावा यू शहजाद हैं और आर सिंह और लास्ट में अल्फेंसो को हमने टीम में जगह दी है। और दोस्तों Dream11 पर लगभग सेम है, हालांकि एक चेंज हो सकता है जो कि मैं आपको Telegram पे बता दूंगा कि वो करना है या नहीं। यहाँ पे आप देखेंगे एक गुलाम हमने टीम में रखे हुए हैं, बाकी तो टीम पूरी सेम है जो हमने आपको MyFab11 application पे प्रोवाइड की है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट सब कर देना। आप लोगों से अगली वीडियो में मेरी फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दोस्तों बाय, जय हिंद जय भारत।